हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मैगी कस्टर्ड की रेसिपी। आपने मैगी को बहुत सारे फॉर्म में खाया होगा, पर शायद ही आपने इसे एज अ डेजर्ट खाया हो, और अगर नहीं खाया है तो जल्दी से ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है ये, और साथ ही साथ इसे बनाने में दो मिनट तो नहीं, पर हाँ सात से आठ मिनट में ये बनकर तैयार हो जाएगी। तो क्विक और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। Platter Of Taste में आप सभी का स्वागत है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप दूध। फुल क्रीम दूध डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। अगर आपके पास फुल क्रीम दूध नहीं है तो आप कोई सा भी मिल्क यहाँ पर ले सकते हैं। और इस दूध में हम ऐड करने वाले हैं दो टेबलस्पून शक्कर, दो बड़े चम्मच यहाँ पर मैंने शक्कर डाली है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे मैगी तोड़कर। तो यहाँ पर नॉर्मली हम मैगी को पानी में पकाते हैं, पर यहाँ पर मैं इसे पका रही हूँ दूध में। मिक्स कर देंगे, अच्छे से डूब जानी चाहिए मैगी दूध के अंदर। इसके बाद लो फ्लेम पर हम दूध को बॉईल होने देंगे। तो आप देख सकते हैं दूध में अच्छे से उबाल आ गया है और मैगी तो जल्दी पक ही जाती है, तो वो भी पक गई है और दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब इस स्टेज पर मैं ऐड करने जा रही हूँ वन फोर्थ कप दूध में एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल रहे हैं। यहाँ पर मैंने वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कोई सा भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। मिक्स कर देंगे दूध के साथ कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से, लम्ब्स नहीं रहने चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। और उसके बाद अब इसको डाल देते हैं मैगी के अंदर। एक से दो मिनट चलाते हुए हमें इसे पकाना है लो फ्लेम पर मैगी के साथ। और आप देख सकते हो बढ़िया सा दूध गाढ़ा हो गया है, कलर भी अब इसका चेंज हो गया है। साइड्स को थोड़ा थोड़ा स्क्रेप ऑफ कर देंगे। और अब मैंने गैस को कर दिया है ऑफ और इसे कर लेते हैं सर्व। तो यहाँ पर मैं इसे शॉर्ट ग्लासेस में सर्व कर रही हूँ। जब भी घर में अचानक से मेहमान आ जाएं तो आप एक बार ये रेसिपी उन्हें ज़रूर खिलाइए। एक तो ये क्विक है, प्लस इसकी यूनिकनेस से I am sure वो अमेज़ हुए बिना नहीं रोक पाएंगे अपने आप को, और टेस्ट तो बहुत अच्छा है ही इसका।
अब मैं इसको जो है ठंडा खाना पसंद करती हूँ, पर आप चाहें तो इसे गर्म भी खा सकते हैं। दोनों ही तरीके से काफ़ी अच्छी लगेगी। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट। यहाँ पर मैं बादाम डाल रही हूँ। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या बिना ड्राई फ्रूट्स के भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए, मैं तो करती हूँ इसे टेस्ट और आप घर में कीजिए इसे ट्राई। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ मेरे Facebook पेज को फॉलो कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि नए वीडियोस आने पर आप नोटिफाइड हों।